हेलो बच्चों, आज हम क्लास थर्ड के सेकंड चैप्टर जिसका नाम है द प्लांट किंगडम के बारे में पढ़ेंगे। यूनिट सेकंड है हमारी ये the world of plants and animals. जो हमारा विश्व है वो दो तर, दो तरीके के या दो उसके भाग हैं। पहला है हमारा प्लांट किंगडम और दूसरा है हमारा एनिमल्स किंगडम। तो इस चैप्टर में हम प्लांट्स किंगडम के बारे में पढ़ेंगे, प्लांट्स के बारे में पूरी जानकारी हासिल करेंगे। जैसे कि हम अपने आसपास बहुत सारे पेड़ पौधों को देखते ही हैं, तो जो पेड़ पौधे होते हैं वो सर्वाइव किस तरीके से करते हैं अलग अलग स्थानों, जैसे कि कोई डेजर्ट में और डेजर्ट में रहते हैं, हिली स्टेशंस पे रहते हैं, हिली एरिया पे रहते हैं, कुछ किस तरीके से सर्वाइव करते हैं। जो प्लांट्स के जितने भी पार्ट्स होते हैं, जितने भी उसके भाग होते हैं, उनका अलग अलग उनके कार्य क्या होते हैं, वो कैसे फंक्शन करते हैं अपने, किस तरीके से उनमें फूल फ्लावर्स हैं, ये सब चीज़ आती हैं। इन सब चीज़ों के बारे में हम इस चैप्टर में देखेंगे। चलिए तो हम शुरू करते हैं अपना चैप्टर। फर्स्ट टॉपिक है स्मॉल एंड बिग प्लांट्स, छोटे और बड़े पेड़ पौधे। फर्स्ट लाइन है we see a variety of plants around us. हम अपने चारों तरफ जो पेड़ पौधों की एक बहुत बड़ी वैरायटी, विभिन्न प्रकार के पेड़ पौधों को देखते हैं। They are of different size and shape, और वे विभिन्न आकृति और आकार के होते हैं। सम प्लांट्स आर बिग, उनमें से कुछ बहुत बड़े होते हैं, विल सम आर स्मॉल, और कुछ छोटे होते हैं। Tall and strong plants are called trees, और जो लंबे और मजबूत पौधे होते हैं, पेड़ पौधे, उनको हम क्या बोलते हैं, उन्हें हम पेड़ या ट्री कहते हैं। नेक्स्ट नेक्स्ट है हमारा, जैसे कि हम इधर कुछ देख सकते हैं प्लांट्स, जैसे कि बेनियन ट्री, बरगद का पेड़, grass, spinach, rose, cotton etcetera. Next देखते हैं, फर्स्ट है हमारा हर्ब्स। हर्ब्स किन्हें कहती हैं? Herbs are small plants with soft stem, जिनका तना बहुत कोमल होता है, छोटे पेड़ पौधे होते हैं जिनका तना बहुत सॉफ्ट होता है, उन्हें हम हर्ब्स कहते हैं। दूसरा है श्रब्स। श्रब्स किन्हें कहते हैं? श्रब्स वो होती हैं, shrubs are small plants with thick stem, जो श्रब्स होती हैं उनकी जो तना होता है वो बहुत थिक या मोटा होता है। थर्ड है हमारा क्लैम्बर्स। क्लैम्बर्स कौन होते हैं? Climbers are plants with weak stem, इनकी जो स्टेम या तना होता है वो बहुत कमज़ोर होता है। They need some support to grow, इन्हें ग्रो करने के लिए या वृद्धि करने के लिए सपोर्ट या सहारे की ज़रूरत होती है। जैसे कि एग्जाम्पल में हम देख सकते हैं ग्रेप्स और मनी प्लांट। फोर्थ है हमारा creepers. Creepers are also plants with weak stem, ये भी होते हैं कमज़ोर तने वाले। They grow on the ground, और ये कहाँ ग्रो करते हैं? ये ग्राउंड ही में, इनके एरिया में ग्रो करते हैं। एग्जाम्पल देखें तो वाटरमेलन और पंपकिन। नेक्स्ट है नेक्स्ट टॉपिक है हमारा पार्ट्स ऑफ अ प्लांट्स। जो कोई भी पेड़ पौधा होता है उसके पार्ट्स या भाग कौन कौन से होते हैं। तो the body of a plant can be divided into main parts. जो किसी भी प्लांट की जो बॉडी होती है उसको हम कैसे टू मेन टाइप्स में डिवाइड करते हैं। फर्स्ट में आता है the part below the ground is called the root. जो भी पार्ट होता है ग्राउंड के नीचे, ये दिख रहा है आपको नीचे वाला पार्ट, इसको क्या बोलेंगे हम, रूट। और जितना, और सेकंड है the part above the ground is called the shoot. और जो भी ग्राउंड से ऊपर वाला पार्ट है ये इतना पार्ट, इसको क्या बोलेंगे हम, इसको बोलेंगे shoot. It consist of the stem. Shoot में क्या क्या होता है, स्टेम होती है, ब्रांचेस होती हैं, लीव्स होती हैं, फ्लावर्स होते हैं और फ्रूट्स होते हैं। जैसे कि इस डायग्राम में देख, देख सकते हैं आप पार्ट्स ऑफ प्लांट्स। देखिए ये रूट्स दिख रही हैं आपको, ये स्टेम है, ये फ्रूट्स लगे हुए हैं, ये फ्लावर्स हैं छोटे छोटे से और ये लीफ है। इस तरीके से इसके ये पार्ट्स हो गए। अब नेक्स्ट है हमारा parts of the plant below the ground. उन पार्ट्स के बारे में पढ़ेंगे जो ग्राउंड होता है उसके नीचे होते हैं। क्या होता है नीचे, root. Root is the underground part of the plant. जो रूट होता है वो जो मिट्टी रहती है उसके नीचे वाला पार्ट होता है, जड़, है ना। There are two main types of roots. जो रूट होती है वो मेनली टू टाइप्स की होती है। फर्स्ट जिसको बोलते हैं हम टैप रूट, सेकंड जिसको बोलते हैं हम फाइबरस रूट। इनके बारे में हम आगे पढ़ेंगे। अब हमारा फर्स्ट है, देखो हमने टैप रूट और फाइबरस रूट कहा था, तो फर्स्ट है हमारा टैप रूट। टैप रूट क्या होते हैं? Some plants have one main root. कुछ प्लांट्स होते हैं, पेड़ पौधे होते हैं जिनकी वन मेन रूट होती है, सिंगल। देखिए ये वाली, ये सिंगल रूट है, growing from, from the end of the stem into the soil. जो, जो तना होता है, हम्म, तो वो क्या होते हैं, वो जो तना होता है उसके नीचे मिट्टी के अंदर होती हैं। Several small roots grow from this main root. और जो बहुत छोटी छोटी जड़ होती हैं वह इस मेन बड़ी वाली रूट से निकली हुई होती हैं, ये आपको दिख रही होंगी, है ना। तो the main root is called the tap root. तो जो मेन जो बड़ी रूट है इसको हम क्या बोलते हैं, टैप रूट कहते हैं। Plants like bean, pea, mustard and hibiscus have tap roots. इन सब की क्या होती हैं, ये हमें कुछ एग्जाम्पल दिए हुए हैं टैप रूट्स के। अब नेक्स्ट है हमारा फाइबरस रूट्स, है ना। तो प्लांट्स लाइक ग्रासेस, पेड़ पौधे जैसे कि घास हो गई, वीट हो गया, राइस हो गए, चावल एंड ऑनियन, प्याज हो गई, have several thread like roots. उनके जो पतले धागेदार रूट होते हैं या जड़ होती है, growing from the end of the stem, जो तना होता है उसके लास्ट में या एंड में होती हैं, वृद्धि करती हैं। These roots are together called fibrous root. और इन रूट्स को हम क्या कहते हैं? फाइबरस रूट्स। इधर आपको दिख रहा होगा ये डायग्राम बना हुआ फाइबरस रूट का। अब हम क्या पढ़ेंगे? फंक्शन ऑफ रूट्स। रूट्स के क्या कार्य होते हैं? तो इसका मेन इंपॉर्टेंट फर्स्ट कार्य है root fix the plant firmly in the soil. जो रूट्स होती हैं वो किसी भी प्लांट को सॉइल में फिक्स करके रखती हैं या एक जगह स्थिर रखती हैं। सेकंड है they take in water and nutrients from the soil. वो क्या करती हैं? वो पानी और न्यूट्रिएंट्स, खनिज को, पोषक तत्वों को सॉइल, सॉइल से लेके पूरे पेड़ पौधे के जो विभिन्न पार्ट्स होते हैं वहाँ तक पहुँचाती हैं। थर्ड है roots of some plant such as radish. कुछ पेड़ पौधों की जो जड़ें होती हैं जैसे कि रेडिश हो गई, बीट रूट हो गया एंड टर्निप हो गया, store the food prepare by the plant. वो क्या करता है? वो रूट्स में अपना भोजन है, फूड है, उसको स्टोर करके रखता है। We eat these root as vegetable. और हम इनकी जो रूट्स हैं उनको वेजिटेबल्स के रूप में खाते हैं। अब नेक्स्ट टॉपिक है हमारा plants, parts of the plants above the ground. अब हमने नीचे के बिलो द ग्राउंड के बारे में पढ़ लिया, अब हम अगले टॉपिक में अबव द ग्राउंड के बारे में पढ़ेंगे। अबव द ग्राउंड को क्या कहते हैं? सूट। तो shoot is that part of the plant which grow above the ground. Shoot क्या होता है? किसी भी प्लांट का, पेड़ पौधे का वह पार्ट जो ग्राउंड के ऊपर होता है, ग्रो करता है, वृद्धि करता है। The shoot mainly consist of, shoot में क्या क्या होता है? स्टेम होती है, लीफ होती है, फ्लावर्स और फ्रूट। तना होता है, पत्तियाँ होती हैं, फूल होते हैं और फल होते हैं। तो फर्स्ट क्या पढ़ेंगे हम? स्टेम के बारे में पढ़ेंगे या तने के बारे में पढ़ेंगे। है, कहते हैं the stem is the main part of the shoot. जो सूट का मेन पार्ट होता है वो क्या होती है? स्टेम होती है। Other parts of the plant such as the leaves, buds, flowers and fruit grow on the stem. और जो लीव्स, बड्स, फ्लावर, फ्रूट्स होते हैं वो सब किस में ग्रो करते हैं? तने में ग्रो करते हैं, उसी के, उसी में लगे हुए होते हैं। स्टेम कैन बी हार्ड और सॉफ्ट। जो स्टेम होती हैं तने, वो कुछ पेड़ पौधे के बहुत सॉफ्ट होते हैं और कुछ पेड़ पौधे के बहुत हार्ड होते हैं। स्पिनच हैव सॉफ्ट स्टेम। जो पालक होती है उसकी जो स्टेम होती है, तना होता है, वो बहुत ही सॉफ्ट होता है या कोमल होता है। Big trees like mango and banyan tree have thick and strong stem.
और जैसे कि कुछ बड़े पेड़ पौधे, जैसे कि हम आम के पेड़ की बात कर लें या बरगद के पेड़ की बात कर लें, तो इनका जो तना होता है वो बहुत ज़्यादा मोटा और मजबूत होता है। These strong stems are called trunk. इसलिए जो इनका जो स्ट्रॉन्ग मजबूत तना होता है उसको हम क्या बोलते हैं, ट्रंक बोलते हैं। Trunk hold the trees straight and upright. जो ट्रंक होता है पेड़ का वह उसको स्ट्रेट यानी कि सीधा और ऊपर की तरफ खड़ा रखता है। Let's know कि अब अब bamboo plant can grow up to nine centimetre in one day. जो बैम्बो ट्री होता है वह एक दिन में नब्बे सेंटीमीटर ग्रो कर सकता है। फंक्शन ऑफ द स्टेम. अब हम जो तना होता है उसके कार्यों के बारे में पढ़ेंगे। तो stems are help helpful to plants. जो तने होते हैं वो प्लांट्स के लिए सहायक होते हैं, हेल्पफुल होते हैं। They perform the following function. वो विभिन्न कार्य करते हैं। फर्स्ट क्या करते हैं? फर्स्ट करते हैं they support leaves and flower. वो सपोर्ट सहारा देते हैं पत्तियों को और फूलों को। सेकंड है, सेकंड फंक्शन है they conduct water from the plants root to its leaf and flower. जो तना होता है वो क्या करता है, पानी को पहुंचाता है रूट से लेके पत्तियों और फ्लावर्स तक, फूलों तक। थर्ड है उसका कार्य, they move food made by the leaves to all parts of the plants. जो पत्तियां जो भोजन बनाती हैं उसको वह एक स्थान से दूसरे स्थान तक सभी पार्ट्स में प्लांट्स के पहुंचाता है। फोर्थ फंक्शन है some plants use their stem for storage. जो कुछ प्लांट्स होते हैं, पेड़ पौधे होते हैं, वो स्टेम या तने का यूज़ किसके लिए करते हैं, संग्रह करने के लिए करते हैं फूड को। Desert cacti store water in their stem. जो डेजर्ट में या मरुस्थल में पेड़ पौधे होते हैं जैसे कैक्टस होता है, वह अपनी जो तना होता है उसमें वाटर को स्टोर करके रखता है। You may think that all stem are easy to see. आप सोच सकते हैं कि जो सभी स्टेम होते हैं, तने होते हैं, वो इजी टू सी हैं, मतलब हमें आसानी से दिख जाते हैं। Like that of a tree, जैसे कि एक पेड़ का हम देखते हैं। But some stem stay underground, लेकिन कुछ स्टेम या तने ऐसे होते हैं जो अंडरग्राउंड होते हैं या ग्राउंड के नीचे होते हैं या सॉइल में होते हैं। जैसे कि एग्जाम्पल फोर हम देख सकते हैं, पटेटो हो गया, स्वीट पटेटो हो गया, जिंजर हो गया, आलू, स्वीट पटेटो, जिंजर, अदरक हो गया, आर एक्चुअली अंडरग्राउंड स्टेम्स होते हैं, ठीक है ना। इनकी जो स्टेम होती है वो मिट्टी के सॉइल के अंदर होती है। They store food in them, और वे उसमें अपना क्या भोजन इकट्ठा स्टोर करके रखते हैं। आपको डायग्राम दिख रहा होगा, देखिए डायग्राम में ये पटेटो का है, ये जिंजर का है और ये स्वीट पटेटो।
अब नेक्स्ट टॉपिक है हमारा लीव्स। क्या है leaves? A leaf grows on the stem. जो लीफ होती है, पत्ती होती है, वो तने में ग्रो करती है, वृद्धि करती है, और ब्रांच ऑफ अ प्लांट, और किसी भी प्लांट की शाखा में। Leaves can be of many shape and size, और जो लीव्स होती हैं उनकी डिफरेंट शेप्स होती हैं, विभिन्न आकृति और आकार की होती हैं। जैसे कि आप इधर कुछ लीव्स देखते हैं, पपाया की ऐसी होती है, पीपल की ऐसी, बनाना की ऐसी, लोटस की ऐसी, तो विभिन्न प्रकार की जो लीव्स, हम विभिन्न पेड़ पौधे की लीव्स होती हैं वो डिफरेंट टाइप्स की होती हैं। नेक्स्ट टॉपिक है हमारा स्ट्रक्चर ऑफ द लीफ। जो लीफ का स्ट्रक्चर कैसा होता है, उसकी बनावट या आकार कैसा होता है, तो इसमें हम देखते हैं the flat part of the leaf is called leaf blade और लेमिना। जो किसी भी पत्ती का जो फ्लैट या समतल पार्ट होता है, भाग होता है, उसको हम क्या बोलते हैं, लीफ ब्लेड या फिर लेमिना कहते हैं। The tip of the leaf is called the leaf apex, और जो उसकी टिप होती है उसको क्या बोलते हैं, लीफ अपेक्स कहते हैं। The skeleton of the leaf is made up of midrib and its branches called side vein. जो स्केलेटन होता है उसको of the leaf is made up of midrib का होता है, और उसकी ब्रांचेस को हम क्या कहते हैं, साइड वीन्स कहते हैं। These veins helps to distribute water and food. और जो जो वीन्स होती हैं ये पूरी लीफ में क्या डिस्ट्रीब्यूट करती हैं, पहुंचाती हैं पानी और भोजन। The under side of the leaf has many pores called stomata. और इस लीफ में जो अंडर साइड लोअर सरफेस में क्या होते हैं, छोटे छोटे पोर्स होते हैं, जिनको हम क्या कहते हैं, स्टोमेटा कहते हैं। These stomata help in exchange of gases. और ये स्टोमेटा जिसको क्या किस लिए हेल्प करते हैं, सहायता करते हैं गैसों के एक्सचेंज के लिए या आदान प्रदान के लिए। आप इधर एक parts of a leaf, leaf को देख सकते हैं। इसमें देखिए ये स्टेम है, स्टेम से ये लीफ जुड़ी हुई है, ये इसकी नोड है, ये पेटियोल है, ये लीफ लेमिना है, ये इसको कहते हैं जी। ये इसकी टिप है, इसको लीफ अपेक्स, ये ब्लेड है, ये वीन है, ये मिडरिब है, स्टेबल्स है। और देखिए दूसरे स्ट्रक्चर में क्या दिया है, स्ट्रक्चर ऑफ स्टोमेटा। ये लीफ में एक छोटा सा लोअर पार्ट में स्टोमेटा होता है, जो आप देख सकते हैं ये पोर्स है ना। अब नेक्स्ट टॉपिक है हमारा function of the leaf. Leaf के क्या कार्य होते हैं, तो green leaves prepare food for the plants. जो हरी पत्तियां होती हैं वो किसी भी पेड़ पौधे का भोजन बनाती हैं। In the presence of air, किसकी मदद से, एयर, वाटर एंड सनलाइट। तो जो ग्रीन लीव्स होती हैं, हरी पत्तियां होती हैं, वह वायु, पानी और सूर्य के प्रकाश की मदद से भोजन बनाती हैं। Leaves appear green because of the substance called chlorophyll. जो लीव्स होती हैं वो हरी क्यों दिखती हैं हमें? क्योंकि उनमें क्लोरोफिल नाम का एक सबस्टेंस रहता है। Chlorophyll helps leaves to prepare food. जो क्लोरोफिल होता है वो पत्तियों को हेल्प करता है, सहायता करता है भोजन बनाने में। The process of making food by green leaves is called photosynthesis. और जो प्रोसेस होती है भोजन बनाने की हरी पत्तियों में, उस प्रोसेस को हम क्या बोलते हैं? उस प्रोसेस को हम फोटोसिंथेसिस कहते हैं। आगे हमारा in the process of photosynthesis, photosynthesis की प्रोसेस में plants give out a gas called oxygen. जो प्लांट्स होते हैं वो ऑक्सीजन गैस को छोड़ते हैं, रिलीज करते हैं। This gas is used by living things for breathing. और जो ऑक्सीजन होती है वह जो लिविंग थिंग्स होती हैं वह ब्रीथ या सांस लेने के लिए उनके लिए सहायक होती हैं। सेकंड है हमारा leaves of some plants store food. जो पत्तियाँ होती हैं कुछ प्लांट्स की, पेड़ पौधे की, वो फूड स्टोर भी करती हैं अपने अंदर। We'll eat some of them as vegetables. कुछ पत्तियों को हम सब्जियों के रूप में खाते भी हैं। नेक्स्ट टॉपिक है हमारा फ्लावर्स। फ्लावर्स या फूल। A bud on the stem, जो स्टेम में बड होता है of a plant open into a flower, वह कहाँ होता ओपन होता है? एक फूल के रूप में बन जाता है। जो छोटे से होता है वो खुल के एक फ्लावर का रूप ले लेता है। Flowers make the plant look very beautiful. जो फ्लावर्स होते हैं किसी भी पेड़ पौधे के वो बहुत ही सुंदर होते हैं। They come in different colours, way different विभिन्न कलर्स, साइज एंड शेप के होते हैं, आकार आकृति के होते हैं। A flower change into a fruit. जो फूल होता है वह किसमें बदल जाता है? एक फ्रूट में, फल में, विद सीड्स इनसाइड इट, और उसके अंदर बीज भी होता है उसके इनसाइड में। इसके बाद नेक्स्ट टॉपिक है हमारा फ्रूट्स एंड सीड्स, फल और बीज। Fruits and seeds too are of different shape, size and colour. जो फू-, फूल होते हैं, फ्रूट्स फल होते हैं और बीज होते हैं वो विभिन्न शेप, साइज और कलर के होते हैं। वह विभिन्न, मतलब उनकी आकार, आकृति और उनका जो रंग होता है वह विभिन्न होता है, अलग-अलग होता है विभिन्न फल और बीज का। Humans and many animals eat fruit. जो मनुष्य और जानवर होते हैं वह विभिन्न प्रकार के जो फ्रूट्स को, फलों को खाते हैं। Some fruits that we eat are, जैसे कि कुछ है जो हम खाते हैं, जैसे कि हम मैंगो आम खाते हैं, बहुत पसंद है बच्चों को। Apples, pears, watermelon, strawberries favourite And most fruits have one or more seeds inside them. और जो ज़्यादातर फल होते हैं उनके अंदर एक या उससे ज़्यादा सीड या बीज उसके अंदर रहते हैं। A seed has a baby plant inside it. जो सीड होता है वह किसी भी पेड़ पौधे का प्लांट का बेबी प्लांट कहा जाता है जो उसके अंदर होता है। जैसे कि हम कुछ प्लांट्स की बात करें तो हमें एप्पल दिख रहा है, इसके अंदर भी बीज होते हैं। मैंगो दिख रहा है, इसके अंदर भी होता है सीड। पपाया के अंदर बहुत सारे सीड्स होते हैं। वाटरमेलन के अंदर भी सीड्स होते हैं। इस तरीके से हमारा चैप्टर ख़त्म होता है। Thank you.